ओके लेट्स स्टार्ट डिस्केशन ओन स्क्रू गेज एंड माइक्रो मीटर तो माइक्रो मीटर कहते हैं इसको क्यों कि नॉर्मली देखो वर्नियर के अंदर 0.1 मिलीमीटर का रिजिलीशन आता है और टिपिकली जो स्क्रू गेज है इसके अंदर 0.01 लेकिन चाहिए तो इसको हम लोग माइक्रो मीटर बोलते हैं क्योंकि 0.01 तक भी हम लोग जा सकते हैं तो उसकी भी हम लोग बात करेंगे ठीक है यह बहुत ही प्रिसाइज इंस्ट्रुमेंट है यह वर्क कैसे करता है और इसका कंस्ट्रक्शन कैसा है इसको मैं अभी समझाता हूं तो लेट मी जस्ट एक्स्प्लेइन कि यह बना कैसे हुआ है तो इसके पार्ट्स देखते हैं अभी पार्ट्स क्या है हम लोग इसके क्या-क्या पार्ट्स हैं वह हम लोग देखते हैं तो यह हम लोग का माइक्रो मीटर है ठीक है यही भी सही ह तो इसके parts देखते हैं कि क्या-क्या parts है इसमें तो लेट मी जस्ट explain, remove all the parts तो देखो इसके अंदर एक तो यह part है यह part को हम क्या कहते हैं यह इसको बोलते है ratchet क्या बोलते है राचेट तो यह एक ratchet है इसको कहते हैं हम लोग thimble इसके अलावा यह circular scale वाला part है और इसके अंदर ही अंदर यह अंदर से होके जा रहा ठीक यह पूरा ग्रीन इसले शेड होगा है क्योंकि यह और यह वाला assembly एक ही है यह इसके तुरू जा रहा है इसके अंदर पिरोया हुआ ठीक है और यह हमारा circular scale वाला पार्ट है और spindle circular scale and spindle arrangement कह सकते हैं और यह हमारा linear scale वाला पार्ट है जिसके साथ में यह वाला jaw हमारा left वाला jaw कह सकते हो connected है ठीक है तो इसको ही अलग-अलग करके दिखा देता हूं मैं अभी ओके तो लेट्स जेस्ट रिमूव एवर्यटिंग तो यह दिख रहे हैं इसके सारे पार्ट नजर आ रहे ठीक है क्या-क्या पार्ट से तो यह दिख रहे है यह जो हमारा spindle वाला पार्ट है इसके दूर जाता है और यहां पर यह पैंच बना हुआ है तो इसके उपर अगर टाइट करोगे तो हमारे जो पार्ट दिख रहा है तुम लोगों को यह वाला जो पार्ट है यह इसके अंदर जाता है और यहां पर इसको घुमाओगे तो क्या होगा यह जो तुम्हारा यह वाला जो अर्रेंजमेंट है इसके साथ को जोड़ा होगा तो यह इस पार्ट को अब घुमाने के लिए यह यह जो हमारे पास इसको थिंबल यह उपर रफ होता है इसके उपर दिख रहा होगा थोड़ा-थोड़ा क्या क्या काम है और तो देखो क्या है जो नॉर्मली प्लास्टिक की बॉल रखी है उसको टाइट करते जाओगे तो वो पिच्का भी दे गई अगर लेकिन उसके बाद भी तो इसको घुमाने से और अंदर टाइट नाउट तो इसी लिए दो तरह की अरेंट मेरे पास यह जिसको थिंबल बोलते थिंबल से घुमाओगे तो लेकिन जब हमारा object fit होने वाला होता है तब फिर हम घुमाते हैं राचेट को पकड़के तो object जब फिट हो गया उसके बाद यह क्लिक मारने लगता है समझ गया फर्दर टाइट नहीं होगा यह क्लिक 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 करने लगएगा और फर्दर टाइट निक इस तरह का आइफ य जिससे एक लिमिटेड प्रेशर से ज्यादा प्रेशर यह एक्जर्ट नहीं कर सकता है समझ में आई बात की नहीं इसको टाइट करोगे तीरे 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 करके यह टाइट होते जा रहा है लेकिन पूरी तरह से जिसका डाइमेटर लेने चले ते उसी को आमने फिचकाई गिया तो अभी तुम लों से फिर से में स्क्रीन शेयर करता हूं देखो तो यह हमारे और पास एक क्या मा profit करते है सब लोग अभी ध्यान से देखो माइप्रो मीटर का मॉडल कैसेक Chief से करेगा इन विग्यकल क्या यह यहां पर क्या है यह इसको तो थूदधा से कलिम शिक यह लाता है Y emissionsन yeah and तो linear scale है और यह जो मेरा circular scale है तो क्या करोगे पेंच को घुमाओगे तो linear scale एक्षोज होता जाएगा सब लोगों मालू में किस तरफ से tight होता है पेंच किस तरफ से dealer होता है तो कैसे तो नीचे से जा रहा है तो नीचे से उपर की तरफ जा रहा है तो यह बात घ्यान रखना नहीं तो इसके अंदर क्या होता है अब टेकनिकल टर्म कुछ है क्या है एक है हमारा जो लीनियर स्केल है उसका लीस्ट काउंट और एक हमारा तो पिच की क्या डेफिनिशन होती है अभी ध्यानत से समझना तो एक पूरे रोटेशन में अभी जीरो देखो यह राइन न देखो यहां पे यह दिख रहा है यह बीच में एक प्रू गेज की एकदम मैच कर रही होगी ठीक है समझ गए रेफरेंस लाइन से यह जीरो लाइन एकदम मैच कर रही होगी अब उसके बाद एक चीज होती है पिच पिच की क्या डेफिनिशन होती है एक पूरा 360 तो कितना वह आगे चला गया उसको हम क्या कहते है पिच समझ में पिच की क्या डेफिनिशन है एक पूरे 360 में जितना वह आगे प्रोसीट कर गया वह हमारा क्या है पिच तो अभी इसकी पिच हम लोग निकालते हैं तो देखो अभी जीरो से इसको घुमाना शुरू करते तो अब मेरा क्या है देखो इसमें अल्टरनेट डिविजन से एक फिर से खोल गए दिखा देता हूं पूरा यह दिख रहा है यह जीरो यह वन अम्म मार्क है नीचे पॉइंट फाइंट फिर उसके बाद फिर जीरो पॉइंट फाइव वान वन पॉइंट फाइव टू टू प बना दियो प्रैक्टिकल उसके लिए हमेशा में स्केल का जो लीस्ट कांट होता है वह हमेशा पिछ के बराबर होता प्रैक्टिकली अदर्वाइस स्टेट इन दो क्वेश्चन नॉर्मली हमेशा ऐसा ही होगा ठीक है तो यहां पर भी देखो तो अभी दुबारा से इसको आगे दिखाता हूं तो अभी इसको एक पूरा चक्कर दे देते हैं तो पूरे 50 दिविजन स्केल के अडवान्स हो गया तो मेंस्केल पर दिख रहा है यह नीचे वाला डिविजन दिखने वाला इस अगर ध्यान से देखो तो यह देखो अभी नीचे वाला डिविजन एक्सपोज हो गया तो एक एक पूरे 50 डिविजन के इक्वालेंट रोटेशन या फिर 360 डिगरी रोटेशन में जितना यह आगे एडवांस कर तो फिफ्टी डिविजन का इक्वालेंट तुमने घुमाया तो पॉइंट फाइव में आगे चला गया तो युनिट्री में लगाते है तो इसका मतलब क्या एक डिविजन एडवांस करोगे तो कितना आगे जाएगा फिफ्टी आमिन पॉइंट फाइव में डिवाइड़ कि तो यह अगर हम देखाए तो यहां पे में canyon फे कितना फिल चुका छुआ है तो चुका है कर रहा है और एक डिविजन किसके इक्वाइंट हो गया 0.35 के 0.35 mm तो यह कितना हो गया 6.5 यहां पर 6.85 mm लिखा हुआ है अभी इसमें क्या है यह नीचे वाले को इग्नॉर कर दो यह तुम लोगो दिख रहा होगा अपने दिमाग से करना ठीक है क्योंकि यह और फर्दर बता रहा है अचली यह आभी 6.85 1 ऑविसली एग्जाक्ली किसी डिविजन से मैच करना कोई दरूरी नीचे इसमें आगे एक अर्रेंग्मेंट कर देते हैं तो आभी डूंट वर्य अबाउट वर्य अर्रेंग्मेंट एक एक ऐसा स्क्रूगेज होता है जिसमे स्क्रूगेज प्लस वर्य होता है मतला हम यह जानना चाहते हैं कि सर्कूलर डिविशन इतना तो एडवांस कर चुगा इसके आध फर्दर और कितना जा रहा है तो स्क्रूगेज के साथ वर्यर की टेक्नॉलजी हम आड़ करके थर्ड डेसिमल प्लेस और आड़ करते हैं वह तो ठीक है हाँ अभी बताओ अभी क्या रिड़ेगे इसका हाँ येस हाँ जस्ट वान सेकेंड मैंने अभी इसको देखो स्क्रूगेज को कहीं पर सेट कर दिया किसी में सेट कर दिया अभी तुम लोगो गैस करना है तो हाँ तो यहां पर तो हमारे पास option है इसको नीचे व अपनी नोट बूक में लिख लो जो भी तुमको लगता है जो रीडिंग है सब कुछ मतब दिमाग में एक बाद फिर से सोचो पिछ क्या है नमबर और डिविजन सब्लर स्केल क्या है उसके लीस्ट कांट क्या है और लीस्ट कांट तो क्या होगा पिच डिवाइड बेन अम अब 14 एमें और डिविजन कौन सा मैच कर रहा है तो यह कितना होगे हमारा अभी समझ में आई बात कि नहीं क्योंकि 22.01 करोगे ठीक है नहीं फिविजन माच करेगा यहां पर ध्यान रखना सर्क्लर स्केल में 50 है और पिच पॉइंट 5 है तो मैंने बूला था ना जो पिच होती है पिच हमेशा में स्केल के लीस्ट के बराबर होगी तो एक पूरा सर्कल घ अगे जाएगा तो उसको कुछ फायदा नहीं है दो पिच अगर आगे जा रहा है तो मतलब वहमें तो वैसे ही पता चल जाएगा ना आधे रोटेशन में एक में स्केल डिविजन आगे जाएगा हमेशा ऐसा होगा ठीक है ओल्दो जेहीं में एक ऐसा कूशन पूशा जा च यह सभी का हो गया ना यह समझ में है एक और एक और कर लो अभी अभी इसकी रीडिंग गैस करो कितनी है अभी यहां पर गरीब लिल लेतना हां वाट इस दे रीडिंग नौ सब लोग पताओ कितना रीडिंग है हां ठेक यूर टाइम तो 10.5 एंड प्लस 44 इंटू 0.01 तो दाट विकम्स 10.94 तो ठीक है ठीक है ओके अच्छा तो हमने यह तो समझ लिया कि अगर एक सही ठीक ठाक मेरा प्रूगेज है तो उसकी रीडिंग कैसे लेनी है तो हमें समझ नहां आ गया है कि पिच देख लेंगे पिच डिवाइड़ पर नंबर ऑफ डिवीजन करके लिस्ट काउंट आ जाएगा और उसके बाद देख लेंगे में स्केल पर क्या एक्सपोज है उतना तो हई है और फिर सर्क्लर स्केल का जो डिवीजन मैच कर रहा है डाट इंटू लीस्ट सकती है और उसके पहले यह देख लो ब्रीफली यह सब एक्स्प्लेन किया था तुम लोगो इसमें राचेट किसलिए है वालों में सब लोगो ध्यान है राचेट किसलिए था ताकि हम लोग का जो पी से ख्रशना हो जाए इसलिए राचेट था फिर थिंबल के बड़े- जो जो है यानि एक तरह का जोई है यहां पर तो और उसके बाद यह हमारे पास लॉक है लॉक किसलिए वापस की जैसे वर्नियर में लॉक था ना कि रीडिंग हमको फ्रीज करनी है तो यह लॉक पर रखता ठीक है तो अभी यह इसके बाद हम लोग देखते है जीरो एरर कि उसके बाद जीरो एरर देखते हैं इसमें बताओ कितनी रीडिंग है बता सकते हो अच्छा यह इसमें एक तो गेस करो कि सर्क्लर स्केल पर क्या लग रहा है कितने नंबर व डिवीजन होने चाहिए सर्क्लर स्केल पर अगर यह काईंड ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन सी या धास्केल कि लगर को षीकेल नपर अपे क्या दिख रहा है यहां पर यहां पर 10 दिख रहा है और ऊपर में 25 दिख रहा है तो यह नहीं तो नहीं होता है 50 होँगे यह यह तो पचास डिवीजन्स होंगे और मेन स्केल का लिस्ट कंट क्या दिख रहा है देखो यहां पर पी उपर और नीचे उपर नीचे उपर नीचे ज़ेए कि नहीं तो यहां पर में जिटा रहें जाएगा वापस 0.5 जाएगा पचास वाले में 0.5 होता है एक पिछ में 0.5 में आगे बढ़ेगा तो 0.01 समझ में आई बात की नहीं तो इसका कितना रीडिंग हुआ बता सकते हो इसकी रीडिंग कितनी हुई देखो क्या-क्या एक सब लोग ट्राइ करो इसकी रीडिंग सोचो बहुत ध्यान से देखना चल तो इसको अब डिसकस कर लेते हैं तो देखो यहां पर ध्यान से क्या नजर आ रहा है यहां पर यहां पर पॉइंट वाला मार्क दिख रहा है कई बार यह ओर साइट हो जाती है और कई बार जैसे पेपर पर में बहुत अच्छे से हाई रेडिशन इमेज नहीं होती है तो उसको बहुत एक सिकंड पाउस करके केरफुली देखना उसको जल्दबाजी में कई पर सिली मिस्टेक हो जाती है तो यहां पर यह 0.5 वाला मार्क मिस्स कर दिया तो कड़ बड़ हो जागा तो यहां पर दिख रहा है नीचे 0.5 वाला भी एक्सपोस्ट है तो इसका मतलब कित सब्सक्राइब है तो यहां पर इसमें पचास दिविजन से हैं तो कितना हो जाएगा फिर 18 इंटू 0.01 क्योंकि 0.5 में इसकी पेच होगी में स्केल का जो लीस्ट काउंट है वो 0.5 में ना तो पिच मेंशन नहीं है तो अंडर सुड है कि वही है जो मेंस्केल का इसके बाद हम लोग बात करते हैं जीरो एरर किस तरह की हो सकती है तो स्कूरू गेज के अंदर या तो पॉस्टिव जीरो एरर होगी या नेगिटिव जीरो एरर होगी तो वो किस तरह से हमें पता चलेगा भ्यान से देखो इस चीज़ को तो नॉर्मली अगर मेरा स्कूरू केज विदाउट एनी जीरो एरर होता है तो क्या होता है मेरा स्क्लर स्केल का जीरो जो होगा रेफेरेंस लाइन से एक्जाक्ली मैच कर रहा होगा ना तो ऊपर होगा reference line से ना reference line से नीचे होगा exactly match कर रहा होगा और जो वहाँ पर main scale का 0 लिखा होता है तो main scale का 0 को समझे दो से मी सर्टल से हमना तो इसका आधा 0 बाहर दिख रहा होगा था आधा इधर दिख रहा होता है ठीक है यानि main इस से चेक करेंगे कि reference line से हमारा सब्सक्राइब कर रहा है या नहीं कर रहा है ठीक है तो लेकिन क्या है अभी मान लो मेरे जो तो anvil घेस गया किसी वज़े से एधर से तुमारा जो spindle का जो end वो किसी वज़े से घेस गया तो उस case में क्या होगा जब बंद करोगे तो वह 0 जो होगा वो और उपर चला जाएगा इस इसे टाइट होता है तो और ज्याधा करोगे तो 0 क्या होगा reference line से उपर चला जाएगा is it not normally यतना 0 के लिए उससे ज्याधा ट्राइट करोगे तो तुमारा 0 जब उपर की तरफ चल जाएगा तो reference line से अगर उपर है मेरा 0 तो मेरी 0 एरर कैसी है negative समझ में आई बात कि नहीं प्रिखी रेफरेंस लाइन पर तो जीरो जो है एक तम यानि सट्लर स्केल का जीरो प्रकुंसाइट करेगा अगर जीरो और उपर चला गहाँ इसकांद लोग आपके हैं और टाइट कर दिया तो मेरी इसकांद लगाँ जीरो एरर क्या है मेरी नेगेटिव समझ में आई अगर पूरी तर से बंद करके मेरा फिर फिर रेफेरेंस नांग के नीचे रह गया तो इससका मतलब क्या है नौर्मली तो क्या होना चाहिए रचित करना पड़ता है तो उसमें मेन स्केल की रीडिंग तो या पर जैसे जीरो हो गई और स्केल पर क्या मैच कर रहा है तो लिजन मैच कर रहा है तो अगर इसका लीश्ट कॉइट 0 1 mm है तो अभी क्या reading आ रही है इसकी गेज की 0.02 mm reading आ रही है तो इसका अधर इसमें क्या होगे हमारी 0 कितनी हो गई 0.02 समझ में आई बात कि नहीं 0 कितनी हो गई प्लस 0.02 ओके ठीक है और तो क्या करोगे जो भी reading आ उसमें से 0.02 माइनस करना पड़ेगा यहां पर यहां पर अगर हम देखें तो देखो 0 जो धक चुका है यहां पर तो जिरो विजिबल है और यहां पर ज्यादा टाइट होके 0 के उपर चड़ चुका है यहां पर इससे पता चलेगा कि 0 एक दो चार पांच वपर चली गई ना तो जो जर्क्लर सकेल फीजयिड रच प्रेंस लाइन से कितना उपर है पांच यानि कि हमारा नेगेटिव एरर कितना हो गया माइनस पांच हो गया समझ यह कि निए तो यहां पे कितना हो जाएगा तो हम यहां पे माइनस पांच यानि पांच और उपर चला गया तो माइनस पांच इंटू.01 तो कितना हो जाएगा पॉइंट माइनस पॉइंट 05 हो जाएगी यहां पर ठीक है एक तो यह तरीका सीधे देख लो कि कई बार क्या होता यह कौन सा डिविजन मैच किया यह लिखते नहीं यह बो स्केल फिगर बनाओगे तो उधर से अगर पांच पीछे होगा तो यहां से 45 मैच करना चाहिए तो यह ठीक से नहीं बनाए लाइन प्रिटेंड करो कि इधर 45 है ठीक है यह वाली लाइन को मत मानो इसको मानलो कि 45 के लाइन है ठीक है ठोड़ा चोटे बड़े गर्दी लाइ मानकर होगे तो लीस काउंट जो भी है अब ही इमाजिन कर सकते नहीं इस में भी हैं लीशकाउंट मेरा तो क्या करो करते घम जो चीज sms करते किया मेन-स-क तो अभी यहाँ पे मेन-सकेल कर रहा है? तो माइनस पॉंट 5 से दिया जाता है, कर यह बार ऐसे दिया जाता है, और कई sudah मैं बार ऐसे दिया होता है, तो कहिंड इसे दिया होता है, कि यह वला डिविजंग bike इस question में लैंग्वेज अगर बनाई जाएगी तो क्या होगा या तो लिखेंगे कि जीरो इस फाइव डिविजिन अबव जीरो तो फाइव डिविजिन अबव दा रेफरेंस लाइन या फिर हम बोलेंगे कि 45 डिविजिन इस माचिंग और हंडेड वाला होगा तो 95 डिविजि अब यह जब नीचे की तरफ घूमता है तुमारी तरफ वाला स्केल नीचे आ रहा है तो फूल रहा होता है रीडिंग बढ़री होती है उपर की तरफ रीडिंग भढ़री होती है तो यहां तक सभी को crystal clear है तो अब यह थोड़ा सा और प्राक्टिस करते है जीरो एरर के इसके बिना कुछ मतलब घूमाएं इसको क्या भी गैस कर सकते है इसका least count कितना होगा इस प्रूगेज का क्या लग रहे इसके circular scale पर कितने divisions दिख रहे है तुम लोग को जिस position से दिखा रख रख है इससे guess कर सकते हो कितने divisions इसे circular scale पर पता सकते हो क्या लग रहे 50 divisions है ना तो इसके जो इसका जो linear scale है उसका least count क्या होना चाहिए 0.5 mm होना चाहिए is it not क्योंकि एक पूरे चक्कर में वह गुमेगा ठीक है और 0.01 अगर इसका least count है तो वह 0.5 mm घुमेगा तो ठीक है इसको घुमाके मैं दिखा भी देता हूँ और नीचे में 0.5.5 क्योंगे ठीक है तो अभी जो normal position है इसकी तो अभी normal position में तो 00 से करेगा जब पूरे के पूरे जोज मेरे close है ठीक है अब क्या करते है अब इसके अंदर में जी जीरो एरर इंट्रिद्यूस करता हूँ ठीक है तो सबसे पहला काम तुम लोंगा होगा कि तुम मुझे बताओ कि जीरो एरर कितनी है अभी मैं मान लो इसको यहां पे लेके आ ठीक है अभी वेट करना थोड़ा सा यहां पे लेकर आ गया ठीक है प्रिटेंड करोगी जॉस्ट ने क्योंकि इसमें आप मॉडल बनाने में ऐसा है कि खुला दिख रहा है प्रिटेंड करोगी जब अपनी नोट्बुक में लिखो जीरो एरर और उसके बाद फिर हम लोग अपनी नोट्बुक में कितना जीरो एरर इसमें तो यहां पर देख सकते हो अभी यहां पर 11 12 13 13 division मैच कर रहा है तो जीरो कितनी हो गई तो अब क्या गरता हूं आप इसको कहीं पर मैं सेट कर देता हूं तो लोग बताना कि इसकी रीडिंग कितनी है ठीक है जीरो अर्र नो टो जाता हूं तो लोग बताना मुझे जिसके टीक अरूष केट है और शला लोग बता खीड सिरेंग कितनी है शब लोग करूठ रीडिंग बता Gwen Ska 1.5 के बाद यह division जो माच कर रहा हो 21st division माच कर रहा राइट तो 1.5 और 21 into .01 तो यानि क्या हो गया 1.71 हो गया राइट तो 1.71 तो unadjusted reading है और 0 error हमारी कितनी थी 0.13 तो positive 0 error थी तो उसको subtract करेंगे error हमेशा subtract की जाती है तो 1.71-0.13 कितना हो गया हम लोंगा बोलो 1.58 ठीक है तो यह हमारी reading हो गई तो यह समझ में आएगे नहीं तो यह हमारा 1.58 आगया 1.7 में से 0.13 सब्ट्राट कर देंगे तो एक और अज़ेस्मेंट कर रहा हूं प्राक्टेस के लिए ठीक है बोलना नहीं अपने notebook में लिखना ठीक है जो भी 0 error होती है वह अपने आगे की बात कर लिए तो लेट से आए पूटेट सम्वेर ओवर चलो अभी एक नेगेटिव जीरो के साथ करते हम लोग तो लेट सबसे पहले तुम लोग जब यह बंद हो जाएगा पूरा तो उसके बाद मेरे को जीरो बताना कितनी है हां तो सब लोग अपनी नोट बुक में अब लिखो जीरो एरर कितनी है ठीक है लिख लो तो फिर उसके बाद बात करते हैं हा तो यहाँ पर अबर बच्चे देखे यह नहीं दिख रहा तो पकी बात है यह नेगेटिव जीरो हर का केस है और कौन सा डिवीजन मैच कर रहे ह तो अभी ध्यान से प्रोसीड करना कई बार बच्चे देखते हैं नेगटेव जीरो रहे है थर्टीट मैच करें तो माइनस पॉइंट त्रीका वही है में लीनियर स्केल का रीडिंग और प्लस स्केल से इंफ्रेंस जो आ रही है तो लीनियर स्केल के उपर मेंटली हम मन की जाने की माइनस पॉइंट वान टू समझ में आई बात कि नहीं तो इसकी जीरो एरर कितनी है माइनस पॉइंट वान टू सब लोग ने लिख रखा ना नोट्बुक में क्लियर अभी को कोई डाउट तो निये जीरो एरर कैसे निकाला ठीक है ओके आ या फिर ऐसे देख सकते जो कि 38 डिवीजन है तो अभी जीरो के लिए अभी बारा डिवीजन और लएंगे इसको इस तरह से भी देख सकते हो हमारा तो जीरो कितना अगे गया हुआ है इस से तो समझ में आया नहीं सभी को जीरो एरर तो माइनस पॉइंट वान टू तो हमारा जीरो एरर है ठीक है अ इसके बाद मैं इसको कहीं पर सेट कर देता हूं ठीक है उसकी बाद तम लोग बताना रिडीग क्लेट मीं सेट इंड समवेर कहीं पर सेट कर देता हमें तो किसी प्यज़गे पर सेट करते हैं इसको चलो यहीं पर सेट कर दोते हैं इसको हाँ तो अभी इसकी रीडिंग सब लोग लिखो अपनी नोट बुक में जो भी रीडिंग है जो भी रीडिंग आ रही है और उस और अपनी नोट बुक में लिखो हो जाए तो अभी तुम लोगों ने लिख लिया तो अभी इसको डिसकस करते हैं हम लोग तो यहां पर देखो में स्केल पर क्या दिख रहा है 1.5 तो हाई है उसके अलब डिवीजन कौन सा मैच कर रहे है 156 20 से एक पहले ना 19 डिवीजन मैच कर रहे है तो 1.5 और प्लस 19 इंट सब्सक्ता करना रखना, इसमें से मेरे को क्या गरना है, 0 कितना हो जाएगा, बोलो, 1.1.81 तो इसकी correct reading क्या हो जाएगी 1.81 समझ में आए सभी को पक्का clear है सभी को अच्छे समझ में आए तो यह देखो तो 0 error हमारी कितनी थी माइनस 0.120 और रीडिंग नॉर्मल रीडिंग 1.69 तो यह सब्ट्राट किया तो corrected reading कितनी आ गई 1.81 ठीक है absolutely clear to everybody ठीक है ठीक है zero error बहुत ध्यान से calculate करना कई पार ऐसा ही दिया होगा कि zero is three divisions above तो इसका उनलब किया negative zero zero is three divisions below तो positive zero error ठीक है इसमें और practice से यह या फिर आगे बढ़ सकते हैं लोग clear है और practice से यह क्या ठीक है तो फिर आगे बढ़ते हैं लोग हाँ तो अभी इसमें ध्यान से देखो यह screw gauge में फरक क्या है in fact जो मैंने model शुरू में 3D model दिखाया था उसमें भी अगर किसी ने ध्यान दिया हो तो उसके अंदर भी कुछ इस एक तरह से ऐसा सुच सकते हैं तो यह जो एक्स्ट्रा और राइन से लिए यह उपर दे रखा न यह एक तरह का वर्यर प्रिंस्पल का यूज करके हम और अच्छे से पता सकते है नॉर्मली तो हम क्या बोलते हैं तो इस दिविजन माच कर रहा है फॉर्टी सेगं डिव और अगर इक्वाट इविजन की बात कर रहें तो 42.3 डिविजन माच कर रहें आई होप यू अंडरस्ट्राइब और 43 से पहले तो हो सकता है हमको लेना चीए 42.3 बेटर अप्रोक्सिमेशन तो और कैसे एप्रोक्सिमेट कर सकते है कि 42 डिविजन से कितना और आगे गया हु तो यहां पर इहां पर लाब में मिल जाएगा बर्ण अच्छा सेच क्रोंशन का और यह पर गयोफ में सकते हैं मैं बहुत अच्छे से इन्होंने डिजाइन नहीं गया बड़ ध्यान से देखो तो यह यहां से जिरो से गिनना शुरू करो तो यह फॉस्ट सेकेंड थर्ड फॉर्ट फिफ्ट एट्थ और नाइन डिविजन दिख रहे है यह वर्नियर के टेंथ डिविजन से मैच कर रहे है में स्केल का जो 9 दिविजन वर्नियर के 10 दिविजन से मैच कर रहे है समझ में आई बात के नहीं ठीक है तो अभी इसका मतलब क्या है अभी यहां पर देखो जान से समझना तो इसका मतलब क्या है वर्नियर का जो एक डिविजन है वो 0.9 ताम में स्केल डिविजन है यही मत पहला चल रहा है पहला ना प्रिंट यहां पे यह यहां पर यहां पहला तो अभी तो जैसे यहां से यह यहां पर यह यहां-बदेगा रिखेंग तो अभी तो हमारा यह कौन सा है 46, 47, 48 division हम कह सकते है perfect match कर रहा है ठीक है लेकिन अगर मैं मान लो इससे थोड़ा आगे निकला हुए तो क्या होगा हमें पता है अभी जो perfect matching position है इसमें vernier का जो यह mark है first line जो है यह मेरी main scale की first line से कितनी दूर है 0.1 circular division दूर है इसका मतलब कि अगर circular division को 0.1 और मैं अगर हलका सा आगे कर दूँगा तो अभी मेरी first line match हो जाएगी आई बात समझ में कि नहीं यह चीज़ सभी को समझ में आ रही है या नहीं आ रही है बोलो समझ में आ रही है ना यह बात क्योंकि जब देखो न जब यह पूरी तरह से जब बंद है अभी ऐसे मतलब perfect matching है लाइन की अगर perfect matching है लाइन की तो देखो अभी यानि 46 47 48 यह reference लाइन से perfect match कर रहा 48 डिवीजन अभी है थीक है अभी इसका मतलब क्या 49 डिवीजन जो होगा वो हमारा वर्नियर की first से कितना आगया होगा point one आगय होगा is it not वर्नियर की वर्नियर की डिवीजन कितना है point nine times the main scale division is it not तो वर्नियर का यह जो division first line zero two के बिच में दिख रही है वर्नियर की एक लाइन है इस लाइन से जो जो circular scale की अगली लाइन है यानि 48th लाइन अगली नहीं 14 यह कौन से हमारा एक मिनट रुप जो तो यह इस लाइन से अगली लाइन यहां तो main scale के ऊपर तो तुम्हारा कितना है एक में एक में स्केल डिविजन है और वहां पे zero से first line के बीच में कितना है में स्केल डिविजन है तो इसका मतलब क्या यह वाली लाइन जो मेरी जो में स्केल की अगली लाइन है और वर्नियर की अगली लाइन है इनमें कितना सेपरेशन है कि में हमारा .1 circular division का separation है इतना settled है कि नहीं इतना settled है तो यह भी समझ में आरहोगा कि अगर मैं इसको .1 rotation और दे दूँगा तो वर्नियर की लाइन से माच कर जाएगा main scale का अगर पट्वाइन रोतेशन दूगा तो वर्नियर की पहली लाइन से माच कर जाएगा समझ में आरही बात कि नहीं और इसी तरह से वर्नियर की जो second line है वो इस से आगे जो इसको 45 के लिए बीच में करता हूं तो अच्छे समझ में आएगा तो अभी जैसे यह 21 22 23 अभी तो पर्फेक्ट मैच है 23 तो अभी क्या जो 24 मार्क है वो वर्नियर की लाइन से 0.1 आगे होगा अगे होगा तो इसका मतलब क्या है अगर मैं हलका सा इसको पॉइंट वन आगे इसको थोड़ा सा शिफ्ट करूंगा तो क्या होगा वर्नियर का फस्स डिविजिए एक्जाक्ली मैच कर जाएगा इस पोजीशन से मैं इसको हलका सा रोटेशन और देता हूं कितना रोटेशन और देना पड़ेगा और ताकि मेरा फस्ट मैंच हो जाए समझ में आई बात कि नहीं इसको पॉइंट वन सब्सक्राइब मैंने अगर आगे घुमा दिया तो देखो अभी मेरी फस्ट लाइन पर्फेक्ट मैच होगी समझ गया कि नहीं ऐसे पॉइंट टू सर्कुलर डिव और देखो कि कितनी रीडिंग होगी तो यहां पर देखो नॉर्मल तरीके से अगर मैं देखता हूं मानलो मेरे पास वर्नियर एचिंग नहीं दियो तो इसकी मैं रीडिंग क्या बोलता तो यहां पर देखो 11 12 13 13 तो खुला हुई है 13.5 तक खुला हुए 13.5 तक खुला तो कितनी बड़ी है और तो हम इसको क्या बोलेंगे यह जो डिविजन मैच कर रहा है तिस नॉट 15 डिविजन इस 15.4 डिविजन हुए इस नॉट एफेक्टिवली क्योंकि फॉर्थ वर्नियर मैच हो रहा है ना इसका फिफ्टीन के आगे 0.4 फ्रक्शन और गया हुआ आगे बात समझ आई अभी त्रिस्टल क्लियर हुआ हुआ बोलो समझ में आई बात सभी को कि नहीं आई पका क्लियर है तो अभी क्या हो जाएगा 15.4 तो हमारा क्या हो जाएगा इसका मत्रम मुझे 0.15 नहीं आड करना है कितना आड करना है 0.154 एड करना है समझ में है 100 परसेंट अभी कोई है तो अभी थोड़ा सा प्राक्टिस के लिए तयार है हम लोग ओके लेट्स डू सम प्राक्टिस दें तो यह दिख रहे है न अभी इसका लीस्ट काउंट लिया 0.001 हो गया अभी दिख रहे है यह हलके से एक्स्ट्रा अरेंग्मेंट से हमारा जो लिस्ट काउंट है यह 0.01 की देगा है एक देशनल प्लेस और पढ़ गया 0.001 हो गया लिस्ट काउंट तो कितना अक्यूरेट लिए तो अब वाकई में 100 माइक्रो मीटर में मेंशर कर पाएंगे इस तरह कि हम चीज़ें मेशर क पारें चीज़ें ठीक है तो अभी एक मैं प्राक्टिस के लिए दे रहा हूं वापस इसको थोड़ा सा डक्षेश इसको जूम कर दो ताकि नीचे वाला पार्ट ना देखें तो तो आब यूट्यूब वालों के लिए तो कोई option नहीं है pretend that you are not seeing the lower part of the figure ओके ठीक है बस guess करन है और तुम लोग हां तो अभी इसका तुम लोग reading guess करो क्या reading है इसका सब लोग try करो इसको हो जाएगा तो फिर हम लोग discuss करते हैं सब लोग सोचो कि अभी क्या reading है नीचे वाला पार्ट ignore कर दो assume that you are just seeing the upper part of the figure अपने notebook में लिख लो उसके या discuss करते हां तो अभी इसको ध्य 11-12 एक सब्सक्राइब 11-12 तो यह ऐसे ही है ठीक है तो यह नॉर्मल हो गया और 12 के बाद में फिर जो division हमारा मैच करता हो नॉर्मल तरीके से देखते हैं तो तुम लोग यहां पर देख सकते हो 31 32 33 को क्रॉस कर चुका यह है ना तो अट लीस 12. अच्छा 33 से 34 के बीच में कि सकते हैं जरूब थोड़ी ना exact line match करें तो यहां से दिख रहा है कि reference line 33 34 के बीच में कुछ match कर रहा है तो वह कितना मैच कर रहा है 33 के ऊपर कुछ ले जाना हमें 33 के ऊपर कितना ले जाना पड़ेगा तो यहां पर देखो वर्णियर स्केल पर कॉन सा division match कर रहा है 7th division match कर रहा है तो 33 point हम क्या सकते है effectively क्या हो रहा है 33.7th division match कर रहा है what what that means you understand what I mean by that 33 division match नहीं कर रहा 33.7th division match कर रहा हमार तो 33.7 into 0.01 that becomes 0.337 ठीक है तो इसका मतलब क्या है मुझे 12 के अंदर कितना add करना पड़ेगा और 0.337 add करना पड़ेगा 12 to cross होगे और 0.337 तो यूर आंसर बिकम्स दें 12.337 crystal clear है सभी को आया समझ में पक्का हो गया एक और चाहिए प्रक्टिस के लिए एक और देता हूं प्रक्टिस के लिए ठीक है तो let me now change it to some other position ठीक है वापस YouTube वाले users pretend करोगी you don't have the lower part of the figure यहां प सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब इसकी रीडिंग सब लोग figure आउट करो क्या रीडिंग है सब्सक्राइब करो हो जाए नोट्बुक में लिख लो हो जाए तो फिर आगे डिस्कस करते हैं तो अभी इसमें ध्यान से देखो यहां पर जो लीनियर स्केल है लीनियर स्केल पर मेरेको 10.5 तो दिखी रहे 10.5 तो हाई है पक्का उसके बाद फिर जो डिवीजन मैच कर रह है तो यहां पर देखो वर्नियर से मुझे पता चल रहा है तो इसका मतलों मुझे कितना लेना चाहिए 23.5 मेलको मानना क्या चाहिए 23.5 तो कोई डिवीजन नहीं है बड़ समझे बीच में उसको एस्टिमेट कर लिए 23.5 डिवीजन माच कर रहा है तो 23.5 को 0.235 तो 10.5 प् ठीक है समझ में आया ना यह वर्नियर वाला किस तरह से हम लोग रेंगे ले रहे आगे बढ़ सकते हम लोग तो अगला जो आईडिया हम लोग डिसकस करने जारें इसके अंदर स्कूगेज माइक्रो कर दिया तो स्टिमेटर वी क्या प्रिंसपल इसका वहई है तो स्कूग से एंदर तो मैं बंद नहीं कर सकता लेकिन मेरी COTильноS यह माॉसी है लेटर से तो मैंने ऑ्के और इसके ऊपर मैंने क्या कर सकतें मैं एक जैसा तुम को देखर घ्राइब तो इसकी तीन तो यह किनारे दिर पॉइंट अब ही और यहां पर उपर सब्सक्राइब तो इससका कर रहोगा और उसके बाद क्या होगा जब इसको मेरे को किसी चीज की थिकनेस मेशर करनी तेबल के उपर रखी वी चीज की थिकनेस मेशर करनी उसको उखाड़ना है लौट नहीं ठीक है कोई मुजियम में गए हो आर्कॉलजी के या फिर कोई को वाहां पर पता करना हिँ कि मुए इसको इसको नहीं कर रहा है समझ में आई बत कि न है और फिर जब इसको तक है तो आप देख लिया कि क्या रिटिक है च्पता लगा सकता हूँ तो अच्छाँ आप सवाल है कि इसमें सवाव स्वेर praise को मैं we can eatüt को मैं in the radius of the nature के लिए भी यूज्ञं कर सकता हों चीजों का रेडियर करेशर पार्फेस कर सकते हों उन उनका रेडियोस कक भी इससे निकाल सकता हो तो वह कैसे निकाल सकता हम भी ध्यान से देखो next slide पर देखते तो यहां पर गांसे यह दूट मुझे पता लगाना है तो अबयस्ली तीन टागे कहीं पर चूरी ओंगे और यहां पर इसको हमने स्पिरिकल सर्फेस पर रखा तो तो थोड़ा को खोलना पड़ेगा और यहां पे कुछ हमारी से स्केल रीडिंग होगी और कुछ मेरी में स्केल रीडिंग को उससे मुझे पता चल जाएगा बागी कि तीन टावं से कितना उपर है समझ में बात कि नि अब वो कितना उपर जा रहा उसको हम रेट कर यह लेट कर पाएंगे समयारा कैसे वर्प करेगा इसी तरह से तो अगर कॉन्वेक्स सर्फेस है तो मुझे पता है जीरो से ऊपर चला जाएगा यह और जाएगा यहां पर बीच में जीरो लाइन है नीचे अगर मैं इसको जुम इन करूं तो यहां पर लिखा देखो रीडिं सब्सक्राइन से नीचे हमको क्या रखा है कॉंकिया इसके लिए और इसमें कोई भी एरर नहीं है तो फिर क्या होगा परफेक्टली फ्लाट अर्फेस पे 0-0 से मैच कर रहोगा समझे हो भी बात कि नहीं और नहीं मैच कर रहा तो फिर उसको जीर और मान लेंगे पॉस्टीव हा तो इसकी रीडिंग कैसे लेते हैं अभी ध्यान से सुनो फिर से तो क्या करोगे पहले तो फ्लैठ सेर्फेस लिया अपने एक परफेट लि WOOD यहां पर देखो यह एक सर्क्लर श्केल देख रहा है सर्क रहे तो अभी हम देखेंगे सेर्क्लर स्केल का कौन सा रीडिंग मेरा वर्टिकल स्केल से मैच कर रहे है वर्टिकल स्केल अपने एक रेफरेंस लाइन है समझ गए तो इसको घुमाओगे तो इसकी पिच देख लिए हमने कितनी है पिच डिवाइड़ बाइड़ डिवीजन से हन्डेड डिवीजन से स्केल पे और पिच जो इसकी वापस पॉइंट बने में हो जाएगा तो अब इसका मतलब किया अगर इसको एक पूरा चक्कर दोगे तो यह बने में उपर आ जाएगा ठीक है पूरा चक्कर नहीं दिया मानलो तुम्हार को 53 डिवीजन दिख रहा है इसका मतलब क्या है 1.53 म में वह समझ में आई बात के नहीं बिल्कुछ क्रू गेज की तरह सही है ठीक है तो यह समझ में ऐसे ऐसे कॉनकेर सर्फेस में क्या होगा यही चीज जो है नीचे की द इसकी कैसे क्या होगी तो अभी ज्यान से देखो हो यहां पर दियान से तो स्ट्रॅ में हमें मिलेगा क्या प्राइब यह जो तीन पर उससे मजई रुटर से मुझे इन्फर करना है समझ में आरी बात के लिए कि डारेक्ट रीडिंग मेरी क्या सिक्निफाई कर रहे है कि जो कितनः यही तो पता चलेगा आप यही जितना ऊपर उठी है उससे मिलेको रेडियर को रिलेट करना है तो सीधे पैथा गरस से थेखैं से काम हो रहा है हमारा देखो ध्यान से तो इसका पुछ तो हमारा सर्कम सर्कल होगा यह सlor का सर्कम तो इसका circum radius कितने हमारा D और इसकी यह जो हाइट है यह लेटर से H तो अभी पाइथागोरस ठीरम के साब से देखो तो D स्क्वेर और यह कितना हो जाएगा फिर यह यहां से यहां तक यह R-H हो जाएगा है ना तो D स्क्वेर प्लस R-H is equal to R स्क्वेर समझ में आई यह वाली इक्वेशन सट्रेट अभी के लिए बोलो समझ में आया कि नहीं तो यह अब किसी इक्वेशन को पता लगा सकते हैं चाहिए वह वह हो एच जो गा नीचे की तरफ चले जाए तो फरत नहीं पढ़ता रेटिस दो कर वेशन इसी तरह से हम लोग निकाल सकते हैं चाहिए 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 तो इसके आगे हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स देखेंगे जो कुछ जेई की देखो क्या है हमारे पास क्याकद एलो सर्उपलर स्केला माइक्रो मीटेर एट नु onu सब्थे इस मेंको दे रख्ण है इनिशाल काउफ़िगरेशन यहको गोएकर रक्षाilot और इतिकनेश निकालन पिच टू मिलीमीटर है तो इसका मतलब क्या है हमको वन मिलीमीटर एचिंग मार्क लगाने कोई जरूरत नहीं अगर पिच मेरा टू मिलीमीटर है तो मेरे वन मिलीमीटर मार्क लगाने की कोई भी जरूरत नहीं है हम टू टू मिलीमीटर पर ही मार्क लगाएंगे बात समझा है क्योंकि अगर दो मिलिमेटर से पता चल जाए गा हृए हमारी हैं पहुषा हुए एच इस लिए जो पिछ होगी वह हमारे ỏiस होंगी अन्लेस अधर्वाुस्पेशिपाइन इन्ट भाह तो और स्क wonder झेह टो no need to make one millimeter etching marks on the main scale therefore because one millimeter would correspond to half rotation of the circular scale so circular scale से ही पता चाल जाएगा 1 millimeter हमको है ना कितना घूमा हुए circular scale therefore main scale etchings must be 2 millimeter apart तो अभी least count क्या हो जाएगा तो पेच हमारी 2 millimeter है और number of regions 200 है तो इसका अतला हमारा क्या हो जाएगा अब यहां पर देखो zero error कुछ है जीरो मेरा नीचे है तो यह बताओ यह पॉस्टिव जीरो एरर है यह बोलो इस पॉस्टिव जीरो एरर ठीक है समझ में आ रहा ना क्यों यह पॉस्टिव जीरो जाग अभी यानि 2345 फिफ्ट डिविशन माच कर रहा है जीरो से है तो क्या हो जाएगा फाइब इंटू.01 यानि 0.05 की मेरी पॉस्टिव जीरो एरर समझ में आया ठीक है और अब इसकी रीडिंग देख लो इसकी रीडिंग कितने है देखो 3 का मतलब 6 है समझ गए ना 3 का मतलब 6 है में मैं और उसके बाद कौन सा मैच कर रहा है देखो 41 42 43 44 46 मैच कर रहा है तो क्या हो जाएगा 46 इंटू.01 और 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 करेंगे तो क्या हो गया देखो क्या लिखा हमने प्लीस काउंट निकाला और उसके बाद 0.05 अब क्योंकि नहीं कोइंसाइट कर रहा था है यहां पर थोड़ा सा मिस्टेक है मैं इसको सभी कर देता हूं कौन सा कोइंसाइट कर रहा था दिविजिजिन फिफ्ट इविजिजिन वहां पर है ना इसलिए हमारा 0.05 है सेकेंड इन फिगर में 3rd H is visible main scale reading हमारा कितना है 3 2 6 mm 3rd H visible है 1 2 3 main scale reading तो हमारी क्या होगी 6 mm वहीं लिखा है circular scale reading 0.46 तो यानी reading कितनी होगी 6.46 तो length मेरी कितनी हो जाएगी 6.41 mm हो जाएगी ठीक है तो इसमें हमारा जो least count main scale का 2 mm मैंने कैसे इन फर्किया एक बार फिर से मैं समझा रहो बहुत ध्यान से सुनना मेरी पास ठीक है अभी इंजीनियर अगर कुछ भी चीज़ डिजाइन करते तो कोई भी जिस फालतू में नहीं देता ठीक है जो काम की जिए वो देता है फालतू की जिए नहीं देत इस फालत है या मेरे को सब्सक्रार से पता से जाएगा रोग उसका है योगा कैसे क्योंकि 200 mm सब्सक्राइब कर रहाई तो तुमको जीरो विसबल होगा और 150th coinciding दिख रहा होगा तो इसलिए यहां पर जो है वो कितनी कितनी है दो-दो मिलीमीटर की एचिंग है ठीक है डूंट भी तो इसमें से फिर इर सब्राट कर दी तो इस तरह की सिली मिस्टेक मत करना एक्जाम में बहुत ध्यान से देखो इस एक्जाम्पल को यह एक्जाम्पल ना तो वन एम मार्क इसमें नहीं दिया रहेगा जो भी पेच होती है उतना ही में स्केल का लीस्ट का लीस्ट का लीस्ट का थे तो आई होब इस एक्जाम्पल इस ख्रिस्टल एबरीबड़ी ठीक है तो फाइनल लेंक में क्या कि हमने जो भी रीडिंग है उतने से जिरो एर वन मिलिमेटर ठीक है वन दिर इस नो गाप बिट्विन दे जॉस नाइटी सेवं दिशन कोइंसाइट विद दे में स्केल जिरो और जिरो अफ में स्केल इस नॉट विजिबल वाइल मेजरिंग दियामेटर बाल स्केल इस ब्री एम मार्क एं पूरे में मार्क सच थाइज इस पर कॉमेंट करना तो खुझ से ट्राइब करो नहीं तो फिर मैं डिसकस करता हूं उसके बाद हो जाए तो बोल देना तो यह डिरेक्ट अप्लिकेशन कोश्य नहीं है बस इसमें यह देखने के लिए है कि जीरो और आइंटिफाई कर पाते हो करेक्ली कि नहीं तो 97 पॉ हो गया और 97 मैच कर रहे है तो 97 इंटू.01 लिस्ट काउंट तो दिख रहे है ना वन एंटेट हो जाएगा लिस्ट काउंट तो माइनस वान प्लस 0.97 कितना हो गया माइनस 0.03 तो हमारी जो 0 एर्र है वो कितनी आ गई माइनस 0.03 mm आ गई ठीक है तो यह तो वैसे ही गलत हो ग अगर लिख लो कितनी है माइनस 0.03 अब बॉल का डामेटर निकालना है तो क्या है देखो 3.something है 3 और 4 के बीच में तो 3.76 हो गया तो 3.76 तो अंकरेक्टेड रीडिंग है तो 3.76 माइनस माइनस 0.03 तो यह क्या आ गया 3.79 मिलिमीटर आ गया एक्जांपल सभी को आगे बढ़ देखोशन वो क्या लिखा है a screw gauge having 100 equal divisions and a pitch of 1 mm is used to measure diameter of a wire of length 5.6 cm, the main scale reading is 1 mm and 47 circular division coincides with the main scale, find the curved surface area of the wire in cm2 to the appropriate significant figures, correct significant figures के साब से हमको area report करना है तो इसमे screw gauge का theory तो थोड़ा सा लग रहा है significant figures तुम लोंको मालू मना ची कैसे count किया जाता है पाई को लेने 22 by 7 ठीक है यह इन्होंने बोल दिया लेकिन फिर भी इसको exact constant ही मानना है यह मत सुचना कि 22 by 7 तो ठीक नहीं है को इतने decimal तक गलत है को सब मत समझे माननो कि पाई exactly 22 by 7 ठीक है पाई में कोई error नहीं है तो अब इसकी सिगनिक एंट figures के हिसाब से हमको area report करने जल लीस्ट काउंट तो सीरे 1 mm divided by 100 हो गया हमारा लीस्ट काउंट तो मेरा 0.01 ठीक है अब diameter वायर का कितना होगा तो देखो क्या बोल रहा है 1 mm हमारी main scale reading और 47 point side कर रहा तो यानि हमारा 1.47 mm diameter ठीक है अब cut surface area क्या होता है टू पाईर L जिसको हम चाहें तो पाई DL लिख सकते है हमारा diameter हो गया है तो पाई को लिखा 22 by 7 और जो हमारा diameter है उसको लिखा 0.147 ठीक है एक सिकंड डायमेंटर हाँ सेंटीमीटर में सब कुछ कर रहो ना convert तो मिलीमीटर को सेंटीमीटर में convert के इसलिए 0.147 लिखा और वो 5.6 cm है तो ऐसे calculator में डालके calculate करोगे तो यह calculator जो करने हैं तो क्या rule है multiplication में जिस number में सबसे कम significant figures होती है उतने number हमको finally retain करने पड़ेंगे तो यहाँ पर सबसे काम अगर हम देखें तो यह 5.6 में 2 significant figures है तो इसको 2 significant figures तक round off करेंगे तो यह हमारे पास कितना आ जाएगा 2.5872 की जाए 2.6 cm2 लिखेंगे तो crystal clear है यह सभी को पका समझ में आया ठीक है अगला question देखते हैं अच्छा तुम लों का कई जगा पर तुम लों को error के questions में एक word तुमको देखने को मिलेगा finding sales method सब्सक्राइब करें कई कई तुमको यह वर्ड देखनों को मिलेगा तो यह क्या sales method जो एक apparatus है जिसको हम experimental physics पर पढ़ेंगे अभी उसके बहुत जादा जानने के जुरूरत नहीं है roughly speaking हम यह क्या सकते young smallest कैसे निकालते हैं हम लोग कोई भी तार है तार के में natural length पता है उसके प्रेन मिल जाएगा और जितना लटका है एमजी डिवेट पर क्रॉस सेक्शन अरिया कर दोगे तो stress मिल जाएगा प्रॉस से निकालोगे जो भी तार है उसको डामिटर निकल जाएगा और नीचा कितना गई है वह भी हम माईक्रो मेंटर से मेशर करते हैं उसके लिए बी तो यह दो अलग-अलग माईक्रो मीटर हो सकते हैं इनके अलग मैक्रो मेंटर से कर सकते हैं और इंक्रीज इन लेंग जोए तो फिर तुमको पता है यंग स्मोड़नस क्या होता रहता एफ तो हमारा क्या हो जाएगा mg समझगे ने इस फॉर्मुला समझ में आ रहा ना यह तो इतना जानना काफी है कि दर मत जाना कहीं पर लिखावा सर्ल सेपरेटर तो उसका मतलब यह है कि यंग स्मॉडलिस ऐसे ही निकाल रहे हम लोग तो कुछ वेट दे रखा होगा समझ में आ रहे हैं स्मॉल लोग के लिए एक्सेंशन कितना है 0.25 mm हमारा एक्सेंशन आया है ठीक है quantities D and L are measured using a screw gauge and micrometer ठीक है तो यह मत सोचना कि सेम है instrument screw gauge को भी micrometer बोलते हैं लेकिन यह दो अलग-अलग instrument से भी measure करी सकते हैं अलग-अलग least count के instrument हो सकते हैं समझ गया जो वायर का diameter measure किया वो अलग instrument से measure किया और जो elongation measure किया वो अलग कि कुछ भी हो सकता ठीक है तो यहां पर वो देख लेना क्या बोल रहा है आगे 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 सेम पिच दोनों की पिच कितनी है 0.5 में में दोनों इस्ट्रुमेंट की पिच 0.5 में में नंबर अफ डिविजेंस वां दिया सर्कुलर स्केल इस हंड़े तो दोनों के इस सर्कुलर स्केल पर 100-100 डिविजेंस दे रखें ठीक है अब contribution to the maximum probability error of young smallest in the measurement is तो हमें बाकी चीज़ों के error का contribution नहीं देखना हमें सिरफ जो small l elongation है उसका contribution देखना है और small d का contribution देखना है तो अभी question क्या बोल रहा है the contribution maximum probability error के लिए errors in due to the errors in measurement of d and l are same d option के due to error in measurement of d is twice that of due to error in measurement of l due to error in measurement of l is twice that due to the error in measurement of d और चौछा क्या है due to error in measurement of d is four times that due to the error in measurement of l basically हमको compare करना है कि young smallest में जो fractional आने वाली है उसमें इन दोनों का contribution कितना कितना है किस-किस ratio में समझ में आया question try करो फिर discuss करते तो क्या किया है log लेके differentiate कर दिया तो हमारे पास क्या आगया delta y by y is equal to delta m by m plus delta y plus delta g by g plus delta y plus twice delta d by d क्योंकि d का square है इसलिए ठीक है और वो minus को plus क्यों करते सब लोगं को error की थिरी में मालूम है ठीक है तो अब हमको इन दोनों terms पर focus करना है तो least count जो है screw gauge का और micrometer का दोनों का ही same दे रखा कितना है 0.58 by 100 यानि least count को दोनों का 0.05 mm है तो अब फ्राक्शनल एरर एल में कितनी है तो l की absolute value दे रखिए 0.25 mm तो फ्राक्शनल एरर क्या होगा delta l by l which is 0.02 ठीक है अब d के अंदर जो error है उसका double लेना पड़ेगा हमको contribution के लिए तो twice delta d by d करना पड़ेगा ठीक है तो 2 यह भी मेरा 0.02 आ गया समझ में आई बत के नहीं तो दोनों बराबर आगे अग्दम क्लियर है सभी लोगों को अगले पर चल सकते है तो हमारा correct option क्या आगे दोनों का equal error contribution है तो option यह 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 यहां पर क्या है यह जिस source मैंने उठाया वह जई-2011 का बोल रहा है और एक और source में तो जई-2012 है तो ठीक है तो question क्या है हमारा density of a solid ball is to be determined in an experiment diameter of the ball is measured to the screw gauge whose pitch is 0.5 mm and there are 50 divisions on circular scale reading on the main scale is 2.5 mm and that on the circular scale is 20 divisions if if the measured mass of the ball has relative error of 2% the relative percentage error in the density is dash तो उसके उपर हमें comment करना relative percentage error in the density खुझ से try करो और फिर discuss करते हैं लोग हां तो simply question है तो density क्या होता है m upon 4 by 3 pi r cube तो आर को मैंने diameter के टॉस में express किया हुए और फिर delta rho by rho exact constant में तो कोई error है नहीं तो वो क्या हो जाएगा हमारा तो 2.5 प्लस 20 इंटू 0.01 यानी 2.70 हमारा diameter है तो अभी क्या हो जाएगा total fraction error कितनी हो जाएगी density में या percentage तो यह तो टू परसेंट लिख लिए और 3 इंटू 0.01 क्योंकि least count हमारा 0.01 है तो इसलिए प्लस माइनस least count किया रहर है तो इसलिए अगे पढ़ सकते हैं लोग ठीक है आगे देखे अगला question देखते हैं तो अगला question यह देखो क्या है यह यह 2006 का actual question है क्या question है देखो इन a screw gauge the zero of main scale coincides with the fifth division of circular scale as shown ठीक है शोन इन the figure one circular scale of screw gauge has 50 divisions and its pitch is 0.5 mm the diameter of the ball being measured in the figure is अभी यह हमको final configuration दिख रही है और इस ball का अभी मिरको diameter निकालना है question clear है सभी को clear है question बहुत ध्यान से करना silly mistake नहीं करना ठीक है हो जाएगा तो फिर बोल दो तो इसमें ध्यान क्या देना है देखो यहां पर 5.5 mm है ना तो में स्केल का हर डिवीजन यह वह भी .5 mm होगा तो इसको गलती है 2 mm मत ले लेना यहां पर कितना mm exposed है यह बने में exposed है ठीक है अच्छा तो अभी क्यों क्यों क्योंकि हमें दिख रहा है यहां पर यहां पर यहां पर रीडिंग कितनी है फाइनली तो इसको वाइंट फाइव और पॉइंट फाइव और यह नहीं वान एम तो एक्स्पोस्ट और 25 डिशन माच कर रहा है तो 1.25 मेरी रीडिंग है तो 1.25 में से अभी सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे पास फाइनल रीडिंग क्या आ गई 1.20 मिलिमेटर यह हमारा फाइनल आंसर अगे अगले कोशन पर चलते हैं फिर हम लोग नहीं अगला कोशन नहीं है बस ठीक है चलो ता दाट कम्प्लीट सार डिसकेशन और स्क्रूगेज अगोप एवर से बस करोगे सिली मिस्टेक नहीं करना कॉंसेट बहुत आसान है ठीक है ओके थैंक यू